हेलो दोस्तों तो आज हम पढ़ेंगे प्लाजमा मेंब्रेन के बारे में तो प्लाजमा मेंब्रेन होता क्या है प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा प्लाजमा मेंब्रेन प्लाजमा मेंब् बतलब एक cell के जो आवटर लेयर उसको हमने क्या बोला है बादम मेंब्रेन वसको हम बोलते हैं जो आवटर लेयर हो जोती है उसको हम बोलते हैं या प्लाज़ार नगा अ आउतसें डाएल या आउट से दसलों चार न रखता है शयूरतय इल्टार Durace कौन सा food cell के अंदर जाएगा और कौन सा waste product cell के बाहर जाएगा तो यह काम है यह जो work है यह किसका होता है plasma membrane का होता है it is a semi permeable membrane semi permeable मतलब यह selective चीजों को ही cell के अंदर भेजता है इसलिए इसकौन ने बोला है semi permeable membrane it allows only selected materials it is made of lipid and proteins यह lipid और protein से बनाए गया है it is living flexible membrane membrane और यह ब 요Arthur flexible membrane इसको बोला जाता है कुछ लोग confuse होगा कि cell wall भी होती है plasma membrane भी होती है तो क्या होता है पहले cell ठीक है cell के बाहर एकलियर होती है us बोलते up plasmos membrane है user responsible membrane integration के भी बाहर ही clear होती उसको बोलते हम cell wall क्ये करता है पूरे cell को बाहर के environment और plasma membrane का का क्या होता है कोई भी molecule कोई भी food की entry exit करना वो काम होता है plasma membrane का यह कोई भी waste product का exit करना वो काम होता है हमारा plasma membrane का